दोस्तों शैलेश टेक क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। आप लोग का पसंदीदा व बेस्ट वीडियो लेके आ चुका हूं DRDO Admin Allied भर्ती के बारे में, जो कि मैं बता दूं इसमें टोटल Post एक एक हज़ार इकसठ निकाला गया था दोस्तों, एक हज़ार इकसठ Post पे था। और टेंथ, ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन तीनों के लिए इसमें अलग अलग Post थे। टेंथ के लिए भी था स्पेशल और ट्वेल्थ और ग्रेजुएशन के लिए भी था। बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। मैं बता दूँ आपको डीआरडीओ एक ही टाइम दो वैकेंसी निकाला था दोस्तों। डीआरडीओ के तरफ से एक टाइम दो वैकेंसी निकला था, एक टेक्निकल के लिए स्पेशली और एक नॉन टेक के लिए। तो नॉन टेक वाला थोड़ा सा बाद में निकला और टेक्निकल वाला आपका पहले निकला था, जिसमें सेप्टम टेन आईटीआई टेक्नीशियन और डिप्लोमा एसटीएबी के लिए। तो एसटीएबी और टेक्नीशियन में इतना ज़्यादा फॉर्म पड़ा, इतना ज़्यादा फॉर्म पड़ा कि मतलब कह लीजिए इसका एक हवा बह गया था दोस्तों। सब लोग इसी का फॉर्म भर रहे थे और उसी बीच थोड़े दिन बाद ये आपका एडमिन अलाइन नॉन टेक्निकल वाला भर्ती निकला, जिसमें भी Post एक हज़ार इकसठ था और इसमें बहुत कम लोग फॉर्म भरे क्योंकि सबका फोकस टेक्निकल वाले पे था। इसमें करीबन अठारह से बीस लाख तक फॉर्म पड़ गए थे। आईटीआई के सात से आठ लाख फॉर्म पड़े थे दोस्तों और डिप्लोमा में नौ से दस लाख फॉर्म पड़ गए। तो इसमें बहुत सारा फॉर्म पड़ा था, लेकिन नॉन टेक में बहुत कम लोग भरे हैं। तो जो लोग भर दिए हैं उनके लिए बहुत ही अच्छी वैकेंसी है। इसका पे लेवल बता दूं तो यानी कि सैलरी, इसमें पे लेवल आपका बहुत अच्छा रहने वाला है टेक्नीशियन के अपेक्षा। और उसके बाद से इसमें बता दूं एग्जाम डेट इसमें बताने वाला हूं, एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट कब आएगा, रिजेक्टेड लिस्ट इसका कब आने वाला है और Exam Pattern Syllabus के बारे में कि कौन कौन सब्जेक्ट से इसमें पूछेगा, क्या एग्जाम Syllabus होगा आपका। तो इन्हीं सभी चीज़ों के बारे में इस वीडियो में बताने वाला हूं। अगर आपने इस फॉर्म को फिलअप किया है तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। थोड़ा सा ध्यान देंगे, सही से तैयारी करेंगे कंटिन्यूटी के साथ तो हंड्रेड परसेंट सिलेक्शन होगा, क्योंकि नंबर ऑफ एप्लीकेशन इसमें कम है दोस्तों। तो अगर आपने भरा है तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, क्योंकि आपके लिए यह बहुत ही यूजफुल होने वाला है, आपके लिए बेस्ट भी वीडियो साबित होने वाला है। तो आइए मैं लेके चलता हूँ इसके नोटिफिकेशन और Syllabus की तरफ, एग्जाम डेट कब आने वाला है उसको भी इसमें बताने वाला हूँ। Post में दिखा दूं दोस्तों तो इसमें Post देख सकते हैं कि स्टेनोग्राफर का निकला हुआ है, स्टेनोग्राफर, उसके बाद से junior translator, steno grade third administrative assistant के लिए, स्टोर असिस्टेंट के लिए, सिक्योरिटी असिस्टेंट के लिए, व्हीकल ऑपरेटर के लिए, फायर इंजन ड्राइवर के लिए, फायरमैन के लिए। तो इस सब में दसवीं वाले और एलिजिबल हैं, आसानी से कोई इसमें टेक्निकल डिग्री नहीं लगना था। उसके बाद से बता दें पे लेवल तो आप देख सकते हैं कि पे लेवल काफ़ी अच्छा है, पैंतीस हज़ार से लेके इसमें पच्चीस हज़ार, उसके बाद से उन्नीस हज़ार जो टेंथ वाले हैं, तो बहुत ही अच्छा पे लेवल है और जॉब भी बहुत प्रोफेशनल रहने वाला है, क्योंकि ऑफिशियल वर्क में आप लगेंगे ना कि टेक्निकल क्षेत्र में। तो ये ऑफिशियल वाला बहुत अच्छा था और अठारह से सत्ताईस वर्ष एज रखा गया था, कुछ में तीस वर्ष तक था। दो तरह का इसमें एग्जाम होगा, जैसे टायर वन और टायर टू इसमें एग्जाम होने वाला है दोस्तों। तो टायर वन और टायर टू में आपका क्या पूछा जाएगा उसको भी इसमें मैं इसमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही ज़्यादा नहीं है, टेंथ ट्वेल्थ वाले केवल इसमें भर पाए थे, तो बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी थी और पोस्ट वाइज था। इसके बाद से इसके मैं एग्जाम और इसके पैटर्न को बता दूं तो इसमें केवल दो तरह के इसमें पैटर्न रखा गया है, टायर वन और टायर टू आपका एग्जाम होगा। और पोस्ट संख्या तीन सौ एक के लिए चालीस नंबर का हिंदी और चालीस नंबर का इंग्लिश पेपर होगा, जो कि आपका टाइमिंग इसमें बता दूं तो इसके लिए टाइमिंग रखा गया है दोस्तों साठ मिनट। इसके लिए टाइमिंग साठ मिनट रखा गया है। मैक्सिमम मार्क्स आपका अस्सी नंबर है, यानी कि पर क्वेश्चन एक मार्क्स का रहने वाला है। उसके बाद से चार सौ एक पोस्ट, पाँच सौ एक, छः सौ एक, छः सौ दो, सात सौ, सात सौ दो, नौ सौ एक, एक हज़ार, ये जितने पोस्ट कोड दिए हैं इन सभी के लिए केवल व केवल पचहत्तर क्वेश्चन आएंगे। हर एक क्वेश्चन एक मार्क्स का रहेगा और इसमें केवल चार सब्जेक्ट पूछ रहा है दोस्तों। क्वांटिटी एप्टीट्यूड यानी कि मैथ पूछेगा, रीजनिंग एबिलिटी पूछेगा, मैथ, रीजनिंग और जनरल अवेयरनेस इंग्लिश, चार ही चीज़ इसमें पूछने वाला है। चार से बनेंगे आपके पचहत्तर क्वेश्चन और मैक्सिमम मार्क पचहत्तर रहने वाला है। केवल साठ मिनट में आपको पचहत्तर क्वेश्चन करने होंगे। सीबीटी एग्जाम होगा, एमसीक्यू रहेगा, तो बहुत ही अच्छा है। केवल चार सब्जेक्ट पढ़ना है और जो लोग आईटीआई का डिप्लोमा का अभी दिए हैं उनके लिए तो बेस्ट है, क्योंकि उन्होंने अभी बहुत अच्छे से तैयारी करा था। उसमें भी क्वांटिटी एप्टीट्यूड था, रीजनिंग था, जनरल अवेयरनेस था, जनरल इंग्लिश था, ये चारों सब्जेक्ट आपने पढ़ा है, केवल रिवीजन कर लीजिए और आपके लिए यह बेस्ट हो जाएगा। उसके बाद से सेकेंड हो जाएगा इसमें skill test, skill test, physical test, fitness test, जो कुछ भी पोस्ट के अकॉर्डिंग है सेकेंड वाला टेस्ट इसमें होने वाला है। तो ये Skill Test में बता दूं कि आपका बहुत ही ज़्यादा हार्ड नहीं होगा, ये भी आसान है। तो आप लोग इसमें फॉर्म भरे हैं तो तैयारी आप करते रहिए। और इसका एक्सपेक्टेड एग्जाम डेट के मैं बारे में बता दूं दोस्तों, तो एक्सपेक्टेड एग्जाम देखिए अभी इलेवेंथ और ट्वेल्थ के बीच पूरा डीआरडीओ का जो टेक्निकल एग्जाम था वह ख़त्म हो गया है। ट्वेंटी टू को रखा गया है आपका इस मंथ के, मतलब जनवरी के लास्ट तक आपका पूरा टेक्निकल ख़त्म हो जाएगा। और टेक्निकल जैसे ही ख़त्म होगा तो इसका रिजेक्टेड लिस्ट आने का संभावना मिड ऑफ फरवरी यानी कि पंद्रह फरवरी तक आ जाएगा। और इसका लास्ट में फरवरी के लास्ट तक एग्जाम या मार्च में मिड तक हो जाएगा। तो ये इसका एक्सपेक्टेड डेट है, लेकिन आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। केवल व केवल आपके पास डेढ़ से दो महीना टाइम है, तो आप रिवीजन इतना अच्छा कर लीजिए कि यह बेस्ट हो। और यह मैं आपको बता दूं कि टेक्निकल से कहीं गुना बेस्ट है, इसका पे लेवल और सैलरी भी अच्छा है। पोस्ट, हर एक पोस्ट बेहतरीन है। ऑफिस में काम करना है, ना कि आपको वर्कशॉप में काम करना है। तो ये सारे इसके एडवांटेज थे। आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर कोई डाउट है इसके प्रति तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं या शैलेश आईटीआई क्लासेस के टेलीग्राम लिंक से जुड़ के आप उसमें भी पूछ सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए।